अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स। लास्ट क्लास में हमारा चैप्टर नंबर वन में थोड़ी चीज़ें रह गई थी, वो कंप्लीट हुई थी और चैप्टर नंबर टू हमने कंप्लीट किया था। आज हम कर रहे हैं एक नया चैप्टर स्टार्ट, जो कि है chapter number seven. Chapter number seven का नाम है मैट्रिसेस। अब बहुत सारे बच्चे इस नाम से फेमिलियर होंगे, उनको थोड़ा बहुत पता होगा मैट्रिसेस के बारे में, और बहुत सारे बच्चों को नहीं आइडिया होगा, पहली दफ़ा मैट्रिसेस के बारे में पढ़ रहे होंगे। तो मैं तो बिल्कुल बेसिक से चलूँगा। पहले आज हम इसकी पूरा देखेंगे, इसकी टाइप्स क्या होती हैं, ये किस तरह होते हैं और मैट्रिक्स असल में होते क्या है। सही है। तो सबसे पहले मैट्रिसेस प्लूरल फॉर्म है, इसकी सिंगुलर फॉर्म होती है मैट्रिक्स, जो कि यहाँ पर टॉप में लिखा हुआ है आपके पास। सही। अब मैट्रिक्स क्या चीज़ होती है मैं आपको बताता हूँ। मैट्रिक्स जैसे यहाँ पे डेफिनेशन में लिखा हुआ है, rectangular array of numbers enclosed, ये ब्रैकेट वाली चीज़ को छोड़ दो, A rectangular array of numbers enclosed by pair of bracket is called matrix. क्या कह रहे हैं? एरे, एरे कहते हैं रॉज और कॉलम को बनाना, जो रॉज और कॉलम बनती है ना उसको हम एरे कहते हैं। सही है। अब क्या बोल रहे हैं? Rectangular array of numbers enclosed by a pair of bracket, एक पेयर ऑफ ब्रैकेट से नंबर्स को क्लोज कर देना, इसको हम कहते हैं मैट्रिक्स। मैं आपको बना के दिखाता हूँ किस तरह। मैं अपना पेन ले आऊँ और फिर आपको दिखाता हूँ किस तरह। सही है। इसको थोड़ा जूम यहाँ पे बना देता हूँ। ये, ये है ब्रैकेट्स क्लोज, जो पेयर ऑफ ब्रैकेट इंक्लोज है, और यहाँ पे एक दो तीन चार, यहाँ पे चार नंबर्स आ जाएंगे। इस पूरी टर्म की रिप्रेजेंटेशन को क्या कहते हैं हम? मैट्रिक्स। ये बात याद रखना। और ये बात समझ में कोई इशू तो नहीं आई? इसको हम कहते हैं मैट्रिक्स। सही है। अब हम आते हैं कंपोनेंट्स ऑफ मैट्रिक्स। मैं फिर से यहाँ पे मैट्रिक्स बना दूँ। सही है। एक दो तीन चार, यहाँ पे चार नंबर्स कोई भी आ सकते हैं। सही है। अब आते हैं हम कंपोनेंट्स ऑफ मैट्रिक्स में, ये वाली चीज़ में कंपोनेंट ऑफ मैट्रिक्स क्या कह रहा है? द हॉरिजॉन्टल, अब क्या है पहले रॉ, रॉ की डेफिनेशन, रॉ क्या होती है? द हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट, यानी कि ये, ये दो लाइनें जो पूरी है, ये जो पूरी जो ये लाइन है, मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, ये, ये जो पूरी लाइन है एक और दो, ये जो पूरी लाइन चल रही है आपकी, इसको हम कहते हैं रॉज। और आपको पता है कॉलम की डेफिनेशन है द वर्टिकल अरेंजमेंट, ये दोनों चीज़ें, ये दोनों चीज़ें जो नीचे, ऊपर से नीचे आ रही हैं इस डायरेक्शन में, यहाँ से यहाँ, इसको हम क्या कहते हैं? कॉलम्स। ये तो बेसिक सी चीज़ है, या इस वाले को रॉज और इस वाले को कॉलम, ऑब्वियस सी बात है। सही है। उम्मीद करता हूँ इसमें कोई इशू नहीं आ रहा हो। एंट्रीज को भी छोड़ो, जब मैं ये समझा रहा हूँ तो आपको समझ, जब ये सवाल करेंगे तो आपको उसके समझ आ जाएगा। अब आते हैं हम ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स में, इसको पीछे ले जाऊँ। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, बल्कि एक मिनट, इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमें। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है? ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स बताता है कि आपके किसी मैट्रिक्स में, यानी कि ये जो ये ब्रैकेट है, आपके किसी ब्रैकेट में कितने नंबर ऑफ रॉज और कितने नंबर ऑफ कॉलम्स हैं। आ रही बात समझ में?
यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है नंबर ऑफ रॉज को डिनोट करते हैं हम लोग एम से। नंबर ऑफ रॉज को हम किससे डिनोट करते हैं? एम से। और नंबर ऑफ कॉलम्स को किससे डिनोट करते हैं? एन से। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है एन से। सही है। ये बताता है कि आपके कित ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या बताता है कि आपके कितने नंबर ऑफ रॉज और कॉलम्स। अब जैसे ये है, ये मैट्रिक्स है, इसमें कितने नंबर ऑफ रॉज है? एक और दो, दो नंबर ऑफ रॉज है। तो ये M, M multiply by N, ये ये फॉर्मूला नहीं, ये बताता है कितने, ये मल्टीप्लाई नहीं है, two x two by two, इसको बताता है कि पहली चीज़ क्या है, एम यानी कि रॉ, दूसरी चीज़ क्या बताता है, कॉलम बताता है। तो अब यहाँ पे कितने रॉज हैं, टू, यहाँ पे टू आ गया, टू एक्स मल्टी मतलब टू बाय, अब कितने कॉलम्स हैं यहाँ पे, एक और दो, दो कॉलम है, यानी कि ये मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है, टू बाय टू। इस मल्टीप्लाई को मल्टीप्लाई नहीं पढ़ते, ये बाय पढ़ते हैं, टू बाय टू यानी कि टू रॉज और टू कॉलम का ये मैट्रिक्स है। अगर ये मैट्रिक्स इस तरह होता, जैसे कि मैं यहाँ पे बना देता हूँ, अगर ये मैट्रिक्स इस तरह होता, यहाँ पे दो नंबर्स होते हैं लेकिन सामने कोई नंबर नहीं होते, तो यहाँ पे गौर से देखो, कलर चेंज करता हूँ, दो रॉज हैं और एक ही कॉलम है, तो ये क्या लिखा जाता है ऑर्डर, टू बाय वन। पहले में क्या आता है रॉज, देख लो कितनी रॉज है यहाँ पे, दो। दूसरे में क्या आता है कॉलम, देखो कितने कॉलम है, एक ही कॉलम है। आ रही है बात समझ में? इस तरह हम निकालते हैं और पता लगाते हैं ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। आ रही है बात समझ में? इस मैट्रिक्स में मुझे लग, उम्मीद करता हूँ कोई इशू नहीं आया होगा। इसकी हमने बेसिक डेफिनेशन और मैट्रिक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट हमने सीख लिए हैं, सही है। अब हम आते हैं टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में। कहाँ आ रहे हैं अब हम लोग टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में। फॉलोइंग है, फॉलोइंग टाइप्स है मैट्रिक्स की, आप देख सकते हो। सबसे पहला है रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स आपको नाम से पता चल रहा है। सबसे पहले एक बात रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स की बात रख, याद रखना, जब आपकी देखो शॉर्ट फॉर्म शॉर्ट ट्रिक है, जब नंबर ऑफ रॉज यानी कि M is not equal to N, यानी कि नंबर ऑफ रॉज, यहाँ पे लिखा हुआ है नंबर ऑफ रॉज, पहले कॉलम या रो कोई भी हो, नंबर ऑफ रॉज अगर आपके बराबर ना हो नंबर ऑफ कॉलम के, तो वो मैट्रिक्स क्या कहलाएगा आपका रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो इस वाले डायग्राम में, इसमें देख सकते हो आप कितनी रॉज है, एक और दो, कितने कॉलम्स है, एक दो तीन कॉलम्स है और दो रॉज है। रॉज और कॉलम बराबर है नहीं है। अब गौर से देखो, ये पूरा एक तौर पे इस तरीके की शेप बन रही है, तो ये एक तौर पे कौन सी शेप बन रही है, रेक्टेंगल की शेप बन रही है। तो ये कौन सा मैट्रिक्स कहलाएगा, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। आ रही है मेरी बात समझ में? अगर सपोज करो यहाँ पे जैसे दो रॉज है ना, अगर तीन रॉज होती है और दो कॉलम होते तो ये कुछ इस तरह होता। देखो ये एक, दो, तीन, ओ, कितने, क्या बोला मैंने? तीन रॉज हाँ एक मिनट। ये एक, दो, तीन और दो कॉलम होते हैं। एक, दो, तीन और क्लोज कर देता है। अब गौर से देखो, जब ये बन रहा है तो ये भी एक रेक्टेंगल की फॉर्म में बन रहा है। देखो, ये चीज़ बड़ी है, लेकिन ये चीज़ उससे छोटी है। तो ये भी किस फॉर्म में बन रहा है? रेक्टेंगल की फॉर्म में बन रहा है। अब यहाँ पे इस तरह दिख नहीं रहा है, वैसे रेक्टेंगल की फॉर्म में ही बनेगा। इधर से ही है, ये एग्जाम्पल देखो, ये जो ये गिवन है, दो रॉज एक ही कॉलम, दो रॉज और एक ही कॉलम, इसमें वो बराबर है, क्या कहते हैं उसको, रॉज और कॉलम, रॉज और कॉलम बराबर नहीं, तो ये भी क्या है, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है, सही है। अब रेक्टेंग अपना, अब आते हैं हम दूसरे टाइप में, कॉलम मैट्रिक्स। कॉलम मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होता है जिसके मैट्रिक्स का सिर्फ एक ही कॉलम हो और बाकी नंबर ऑफ रोज हो। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, if a matrix has only one column, जब मैट्रिक्स के पास क्या हो, सिर्फ एक ही कॉलम हो और नंबर ऑफ रोज भले जितनी भी हो, उसको हम कहते हैं कॉलम मैट्रिक्स में। कॉलम मैट्रिक्स क्यों नाम है? क्योंकि एक ही कॉलम में सारे नंबर्स आ रहे हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, कॉलम मैट्रिक्स। आ रही है बात समझ में? क्वेश्चन नहीं, जैसे ये भी है, ये भी कॉलम मैट्रिक्स है क्योंकि एक ही कॉलम है, एक ही कॉलम है, ये पूरा एक ही रो है। ये देखो ए प्लस सेवन, ये पूरा एक ही नंबर है, बी प्लस नाइन एक ही नंबर है, तो ये कितने कॉलम है, एक ही कॉलम है, दो कॉलम नहीं कि ए और बी को अलग अलग करो, बीच में प्लस साइन लगा हुआ है। ये मैट्रिक्स में ऐसे गैप का साइन होता है, बीच में प्लस साइन लगा, ये बात याद रखना। और ये भी देख सकते हो, ये भी एक ही कॉलम है, रॉ भी भले एक हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक ही कॉलम है, तो ये भी कॉलम मैट्रिक्स कहलाएगा। आई बात समझ में? कोई इशू तो नहीं आया इस वाली स्लाइड में? अब हम आगे बढ़ते हैं, सही है। हम कहाँ पे थे, हमने रॉ, अब आते हैं हम रॉ मैट्रिक्स क्या होता है, सही है। Row matrix, if a matrix has only one row, क्या एक ही रॉ है मैट्रिक्स की, तब इसको क्या कहेंगे हम, रॉ मैट्रिक्स। जैसे एग्जांपल देख लो, एक ही रॉ है इसकी, दो कॉलम है, वन और टू, एक मिनट, हाँ एक ही रॉ है इसकी, दो कॉलम है, वन और टू, इसमें भी एक ही रॉ है, two upon three, five upon six, ये टू और थ्री अलग अलग नहीं है, अलग अलग रॉज नहीं है, ये पूरा एक ही नंबर है, टू अपॉन थ्री पूरा एक ही नंबर होता है, तो एक ही रॉ है और two upon three, five upon six अलग अलग दो कॉलम अलग अलग बन रहे हैं। आ रही बात समझ में? अब आते हैं हम स्क्वायर मैट्रिक्स में। स्क्वायर मैट्रिक्स क्या होता है? स्क्वायर मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होता है जिसमें नंबर ऑफ रॉज और नंबर ऑफ कॉलम्स क्या हो जाए, बराबर हो जाए। क्या? नंबर ऑफ रॉज और नंबर ऑफ कॉलम क्या हो जाए, बराबर हो जाए। जैसे ये है एग्जांपल, इसमें नंबर ऑफ रॉज भी टू है, नंबर ऑफ कॉलम भी टू है। अगर इसमें क्या हम शेप देखें गौर से तो ये एज अ स्क्वायर ही लग रही है हमें, तो ये क्या कहलाएगा, स्क्वायर मैट्रिक्स। और ये बात समझ में? इसी तरह बी की एग्जांपल देखो, इसमें भी नंबर ऑफ रॉज और कॉलम सेम है। सी देखो, इसमें भी नंबर ऑफ रॉज और कॉलम सेम है। किस तरह रॉ कितनी है, वन, कॉलम भी कितना है, एक ही है, तो ये भी स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाएगा। अब आ जाओ नल या जीरो मैट्रिक्स में।
A matrix all whose elements are zero, यानी कि अ मैट्रिक्स कोई भी मैट्रिक्स हो उसके सारे एलिमेंट्स में कोई एक भी ना बचे, सारे एलिमेंट ज़ीरो हो जाए, तो वो क्या कहलाता है, नल मैट्रिक्स या ज़ीरो मैट्रिक्स। देख सकते हो ये, या तो ए ज़ीरो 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 या तो टू बाई टू का हो, टू बाई वन का। मैं देखो two by two, two by one का क्या मतलब है, मैं बता रहा हूँ कि ये टू बाई टू यानी कि दो रो दो कॉलम वाला मैट्रिक्स है, ये टू बाई वन यानी कि दो रोज और एक कॉलम वाला मैट्रिक्स है। तो ये वर्ड इस तरह मैं बहुत यूज़ करूँगा, two by two, two by one. आपको खुद अपना आपकी बेसिक स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए कि टू बाई टू का क्या मतलब है, हाँ भाई दो रोज और दो कॉलम वाला मैट्रिक्स, सही है। तो ये देखो टू बाई टू का भले जीरो, टू बाई वन का जीरो, या तो वन बाई वन का जीरो, तो कहलाएगा आपका, और सब में जीरो, तो वो कहलाएगा आपका जीरो मैट्रिक्स ही। आ रही है बात समझ में? अब स्क्वायर मैट्रिक्स हमने पढ़ा, स्क्वायर मैट्रिक्स भी कुछ सब टाइप्स होती है, वो देखते हैं हम। पहला क्या है, डायगोनल मैट्रिक्स, सही है, डायगोनल मैट्रिक्स। डायगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, स्क्वायर मैट्रिक्स के वो पार्ट सिर्फ, अब डायगोनल वाले पार्ट, डायगोनल ये और ये ज़ीरो हो जाए, क्या बोला मैंने, ये और ये ज़ीरो हो जाए। Square matrix with all its element zero except the leading diagonal. क्या बोला मैंने, स्क्वायर, वो स्क्वायर मैट्रिक्स, अब जैसे बता स्क्वायर मैट्रिक्स की टाइप है ना, तो सारे स्क्वायर मैट्रिक्स होंगे, सही है। अब स्क्वायर मैट्रिक्स कौन से वाले, वो स्क्वायर मैट्रिक्स जिसके डायगोनल्स के अलावा सारे एलिमेंट ज़ीरो हो। आ रही बात समझ में? डायगोनल के अलावा सारे एलिमेंट डायगोनल क्या होता है, जो आपका मेन नंबर से बन रहा होता है। पहला नंबर क्या है, थ्री, तो थ्री से डायगोनल क्या होता है, डायगोनल मैं आपको बताता हूँ ड्रॉ करके, एक मिनट, ये रहा मार्कर मेरा, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना ये डायगोनल है, ये डायगोनल है, ये डायगोनल है। अब देखो क्या डेफिनेशन में क्या बोला है, a square matrix with all its elements zero except the diagonal, main diagonal में, मेन डायगोनल में एलिमेंट्स के अलावा सारे एलिमेंट जीरो हो जाते हैं। देखो ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, ये डायगोनल नहीं कहलाता, ये वाली चीज़ डायगोनल नहीं कहलाती, डायगोनल जो कहलाती है ना वो मेन एलिमेंट से लेते हैं, ये वाली चीज़। तो इसको हम क्या कहते हैं, डायगोनल मैट्रिक्स, जिसके डायगोनल के अलावा सारे वेल अपना सारे नंबर जीरो हो जाए, इसको हम क्या कहते हैं, डायगोनल मैट्रिक्स। अब हम आते हैं स्केलर मैट्रिक्स में। स्केलर मैट्रिक्स में क्या होता है, स्केलर मैट्रिक्स डायगोनल मैट्रिक्स ही है, जिसके डायगोनल के अलावा सारे नंबर जीरो तो होते हैं, लेकिन डायगोनल के नंबर सेम होते हैं, बस ये फर्क है। क्या फर्क है फिर से बताता हूँ। डायगोनल में डायगोनल के अलावा सारे एलिमेंट जीरो होते हैं, जैसे ए बी जीरो, ए बी जीरो है, सारे एलिमेंट जीरो जरूर होते हैं, लेकिन डायगोनल्स के सेम एलिमेंट होते हैं और सेम नंबर होते हैं। जैसे ये रूट फाइव रूट फाइव है, ये माइनस वन माइनस वन, इसमें एग्जाम्पल देखो थ्री और फाइव है, लेकिन तो ये डायगोनल कराएगा। अब जिसमें सेम आ जाए ना डायगोनल, उसको हम स्केलर मैट्रिक्स कराते हैं, लेकिन साइड में जीरो जीरो होना भी लाजमी है। अगर जीरो जीरो नहीं हुआ तो ये कोई भी मैट्रिक्स नहीं कहलाएगा, सिंपल स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाएगा। आ रही है बात समझ में? इसी तरह लास्ट है यूनिट आइडेंटिटी मैट्रिक्स, मतलब ये जो है ना यूनिट या आइडेंटिटी, इसमें गलत लिखा हुआ है यूनिट, ये जो डबल एल है ना, डबल एल नहीं, ये स्लैश लगाना था इन्होंने, सही है। ये असल में स्लैश है बीच में, ये डी के साथ नहीं, इसके साथ, ये स्लैश है असल में। क्या बता रहा है, यूनिट या फिर आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ये क्या मैट्रिक्स होता है? यूनिट या आइडेंटिटी मैट्रिक्स वो स्क्वायर मैट्रिक्स होता है जिसके डायगोनल में वन हो, बाकी हर जगह ज़ीरो हो। क्या बोला मैंने? जिसके डायगोनल्स में वन हो। अब भले थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स क्यों ना हो, थ्री बाई थ्री समझते हैं, यानी कि तीन रोज और तीन कॉलम, लेकिन डायगोनल में वन हो और बाकी हर जगह ज़ीरो हो, इसको हम क्या कहते हैं? यूनिट या आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आ रही है बात समझ में? कोई इशू तो नहीं। अब आते हैं हम transpose of a matrix. Transpose, transpose of a matrix से मुराद ये होता है, ट्रांसपोज एक प्रॉपर्टी है मैट्रिक्स की, मैट्रिक्स की एक बहुत अहम प्रॉपर्टी जो आपको गौर से समझनी है, सही है। अब जैसे ये एक सवाल है, क्या ए बराबर है two three six one six के, आपको क्या निकालना है? ए की पावर टी। ए की पावर टी क्या होता है? ए का क्या होता है इसका मतलब? ए का ट्रांसपोज निकालना है। ट्रांसपोज क्या करता है? ये टू और थ्री है, ये वन और सिक्स है, ये रॉज है और ये टू वन है, ये थ्री सिक्स है। गौर से देखो, टू वन कॉलम के हिसाब से, ये कॉलम के हिसाब से। अब इसमें क्या करता है, ट्रांसपोज में क्या करता है, रॉज को कॉलम में चेंज कर देता है। आ रही है बात समझ में? गौर से सुनो मेरी वर्डिंग्स। रॉज को क्या कर देता है, कॉलम में चेंज कर देता है। ट्रांसपोज का मतलब ये होता है, यानी कि ये टू थ्री किस तरह लिखा हुआ है, कॉलम रॉज के थ्रू लिखा हुआ है, ये किस तरह लिखा चला जाएगा, टू और थ्री इस तरह। अब जैसे ये वन सिक्स भी रॉज में लिखा हुआ है, इसको भी वन सिक्स इस तरह कॉलम में लिखा जाएगा। आ रही है बात समझ में? मैं सही तरह लिख दूँ वन सिक्स, तो ये क्या मैट्रिक्स बन गया, इस तरीके का मैट्रिक्स बन गया। क्या two one two one three six, इसका आंसर ये होगा। अगर मैं नीचे देखूं तो गौर से देखना, अब जूम आउट, यहाँ पे जूम इन करो, ये देखो आप देख सकते हो, इसको कैंसिल करूँ मैं, यहाँ देखो टू थ्री वन सिक्स था, टू थ्री, यहाँ देखो नीचे सबसे नीचे टू थ्री वन सिक्स था, टू और थ्री रॉ में थे, इसको कॉलम में कन्वर्ट करते, देखो कॉलम के हिसाब से क्या हुआ, टू थ्री वन और सिक्स भी रॉ में थे, इसको कॉलम में कन्वर्ट करते, तो ये, ये प्रॉपर्टी को हम कहते हैं ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स। आई बात समझ में? कोई इशू तो नहीं? बस फिर आज की क्लास हम लोग यहीं तक रखते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे आपका तकरीबन पूरा अपना जो बेसिक कॉन्सेप्ट था मैट्रिक्स का वो पूरा कंप्लीट हो गया। अगली क्लास में हम इसके सवाल जवाब करने पे आएंगे, सही है? अल्लाह हाफिज़।